उठाएंगे आपसे जुड़ी हर बात, हम बुझाएंगे सवालों की आग, रहेगी हर मुद्दे पर पैनी नजर, बड़ी खबरों पर बड़ी बहस। अब सजेगा विचार, बहस, पक्ष विपक्ष का रणक्षेत्र। नमस्कार, स्वागत है आपका रणक्षेत्र में। मैं हूं अनुराग सक्सेना और आज जो मुद्दा हम यहां पर उठाने वाले हैं, क्योंकि आपके बीच से जुड़े हुए मुद्दे हम लगातार उठाते हैं और आज भी एक अहम मुद्दा हम यहां पर आज चर्चा में मुद्दे को साथ यहां पर करने वाले हैं, क्योंकि आज जो मुद्दा है वो है काली हवा का कहर। जी हाँ, बहुत ही अहम मुद्दा है प्रदूषण, क्योंकि पर्यावरण से जुड़ा हुआ है, हमारे और आपकी जिंदगी से जुड़ा हुआ है। लेकिन सवाल वही है कि आखिरकार प्रदूषण पर लगाम क्यों नहीं लग पा रही? कारण क्या है प्रदूषण के? आप हैं, हम हैं, या फिर वो जिम्मेदार लोग जिनके ऊपर जिम्मेदारी है इस प्रदूषण को रोकने की? उस पर ही चर्चा करेंगे। हमारे खास मेहमान जो आज यहाँ पर पैनलिस्ट के तौर पर जुड़े हैं, उनसे आपका परिचय करा देता हूं। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं मौसम वैज्ञानिक एस एन पांडे जी, दूसरा मेरे साथ हैं अन्नू गोयल जी, अगर मैं बात करूं पर्यावरण सेवी हैं, और तीसरे हमारे खास मेहमान हैं राकेश मिश्रा जी, जो कि एक समाज सेवी हैं। आप तीनों का कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। सबसे पहला सवाल जो मेरा है वो है हमारे मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर एस एन पांडे जी से।
जी।
सर, जिस तरीके से हम देख रहे हैं लगातार Kanpur में ग्राफ प्रदूषण का बढ़ता जा रहा है, प्रदूषण के ग्राफ को बढ़ने से रोकने के लिए दीपावली जैसे त्योहार पर पटाखे बैन कर दिए गए थे, बावजूद उसके देखा जाए तो ग्राफ इस कदर बढ़ चुका है कि एक रेड जोन होता है और एक डार्क रेड जोन होता है जिसमें Kanpur आ चुका है।
जी।
आखिर कितना अहम और कितना देखा जाए कारक कितना बड़ा सिद्ध होता है ये मौसम को लेकर भी प्रदूषण की अगर बात करें तो?
मौसम बहुत बड़ा कारक है प्रदूषण लेके, और जहाँ तक प्रदूषण की बात है उसके लिए मैं कहना चाहूँगा कि जो इंसानी कारक है वो सबसे बड़ा कारक है जो प्रदूषण बढ़ाता है। बाकी चाहे हमारी सरकार हो, चाहे और भी कोई चीज़ हो, चाहे जो कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, प्राइवेट हो सरकारी हो, वो तो प्रदूषण को बढ़ाते ही हैं, लेकिन इनमें सब में सबसे बड़ा कारक इंसानी कारक है।
और मौसम का इफ़ेक्ट इसलिए ज़्यादा पड़ता है, जैसे इस समय होता क्या है, निम्न दबाव का क्षेत्र नीचे धरातल बन जाता है।
हम्म।
जब निम्न दबाव का क्षेत्र बन जाता है तो जो भी गैसेज हैं वो सारी सब नीचे धरातल पे आ जाती हैं। एक ओजोन लेयर होती है जो हमारे सूर्य की जो किरणें होती हैं उससे हमको रक्षा करती है, उसके विकिरण से, वो भी नीचे आ जाती है और वो भी एक प्रदूषक का काम करती है। और इस समय जो मौसम चल रहा है उसमें कोहरा है और उन जो पार्टिकल्स जब नीचे आ जाते हैं तो जो धूल के पार्टिकल्स होते हैं, हमारे यहाँ इतने व्हीकल्स हैं बड़े बड़े शहरों में, उनका जो धुआं होता है उसमें लेड होता है और भी बहुत से हानिकारक जो मानव के लिए बहुत ही हानिकारक तत्व हैं वो सारे जमा हो जाते हैं।
हम्म।
और जब हम उस वातावरण में सांस लेते हैं तो वो सारे हमारे फेफड़ों में जाते हैं, जो नुकसानदायक है। इसके लिए हर आदमी को जागरूक होने की ज़रूरत है और मौसम भी इसके लिए बहुत बड़ा कारक है, क्योंकि इस समय जो मौसम चल रहा है उसमें प्रदूषण और भी ज़्यादा बढ़ता है।
हम्म। नहीं, लेकिन जिस तरीके से एसएन जी हम बात करें और प्रदूषण के कारक की आपने बात कर दी और कहीं ना कहीं कारण भी आपने बता दिया, तो ये सवाल जो है हम लेकर चलते हैं। जब समाज की बात की है आपने, क्योंकि हम और से जुड़े हैं और कहीं ना कहीं हम और आप ही कारण हैं, तो जो समाज के कारक हैं, समाज सेवी हमारे राकेश मिश्रा जी हैं। राकेश जी, क्यों हम और आप नहीं समझ सकते इस चीज़ को या समझना नहीं चाहते हैं कि हम क्यों कारण बनते हैं अपने ही पर्यावरण को दूषित करने के लिए? क्या कारण है?
अब देखिए, जैसे अभी आपने जो है कहा कि दीपावली के समय पे सरकार द्वारा बैन लगाया गया था, परंतु जब लोगों में ही स्वेच्छा नहीं होगी, लोग लोग ही जागरूक नहीं होंगे तो कैसे पर्यावरण पर रोक लगेगी।
हम्म
आपने देखा यहाँ पर Kanpur के क्षेत्र में मेस्टोन मेस्टोन रोड ऐसा क्षेत्र था जिसमें सरकार सरकार भी इसमें बहुत ही तरीके से जिम्मेदार होती है कि सरकार ने आनन फानन में Kanpur में जो है प्रदूषण को लेकर के, पटाखों को लेकर के बैन लगाया। अगर सरकार में सरकार की इच्छा शक्ति थी तो सरकार को कम से कम न्यूनतम एक माह पूर्व में लोगों को जो पटाखा व्यवसायी थे उनको नोटिस देना चाहिए था, परंतु सरकार ने अचानक अचानक जो है नोटिस के माध्यम से रोक लगाई।
हम्म
अब सरकार की इसमें जब इच्छा शक्ति नहीं तो कैसे प्रदूषण पर रोक लगेगा। हाँ, लोगों की भी जिम्मेदारी है, लोगों के किस लोगों को भी जो है पर्यावरण के प्रति सचेत होना चाहिए।
हम्म।
अब देखिए, अब हमारे यहाँ अपने यहाँ Kanpur में जो है गंगा को लेकर के इतनी बातें चलती हैं, परंतु गंगा जस की तस है, जब बारिश का मौसम रहता है तो गंगा जब बारिश गंगा में पानी रहता है तो गंगा साफ रहती है। जैसे जैसे गंगा का जल स्तर घटता है लगातार उसमें प्रदूषण दिखने लगता है। अब इस समय आप जाएंगे देखेंगे गंगा में प्रदूषण अपने उच्चतम शिखर पर पहुंचा हुआ है। और रही बात ये जो सर्दी के सर्दियों का जो मौसम होता है, सर्दियों के मौसम में कोहरे की वजह से जो है प्रदूषण हर हमेशा बढ़ता है। और आपने जैसा कि कहा कि Kanpur जो है रेड जोन में है, Kanpur रेड जोन में अगर इससे ऊपर की भी कैटेगरी होती है तो Kanpur उसको भी मुझे विश्वास है कि उसको
नहीं, डार्क रेड जोन में, रेड जोन तो एक बहुत छोटा हो गया, डार्क रेड जोन में है Kanpur इस वक्त।
हाँ, तो मैं उस पर और आपकी बढ़ाना चाह रहा हूँ कि अगर रेड जोन से डार्क रेड जोन से भी ऊपर कोई कैटेगरी होती तो निश्चित जो है Kanpur डार्क रेड जोन से ऊपर निकल जाता।
हम्म
अब सरकार, अभी भारत सरकार ने जो है आपने देखा होगा कि पेरिस समझौता जलवायु परिवर्तन के लिए क्लाइमेट एक्सचेंज पे लेकर के जलवायु परिवर्तन पर समझौता किया।
हम्म।
अब उस समझौते में जो अगुवाकार देश था अमेरिका, वही उससे पीछे हट गया। सरकार ने, जबकि जब वर्ल्ड लेवल पे जब ये मीटिंग हुई तो उसमें कहा गया कि सरकारें जो जो विकसित देश है, विकासशील देशों को धन मुहैया कराएंगे और कार्बन क्रेडिट कंपनीज बनाएंगे।
हम्म।
अब मैं सरकार से मैं पूछना चाहता हूं, वो कौन सी कार्बन क्रेडिट कंपनीज हैं? मेरी जानकारी में बारह कंपनियों ने कार्बन क्रेडिट कंपनीज हैं जिनका कि ऑडिट होना था, हर साल ऑडिट होना था कि कितना जो है कार्बन घटा, परंतु कहीं कुछ जानकारी नहीं कहां पे कितना कार्बन घट रहा है, कौन घटा रहा है।
हम्म।
ये सब जो है, ये सब ऊपरी कागजों पे लीपा पोती होती है, कहीं कोई कार्बन न घट रहा है। कुछ लोग जो है उसमें बड़े बड़े जो इंडस्ट्रीज होंगे वो लोग जो है पैसा कमाएंगे इसमें।
हम्म। मतलब कागजों पे लीपा पोती हो गई और दिखावटी जो तरीके हैं वो तो अपनाए जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं।
जी जी बिल्कुल।
लेकिन अब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं एक अहम रोल होता है इसमें हमारे बीच मौजूद पर्यावरण सेवी जो होते हैं, जो कहीं ना कहीं पर्यावरण को बचाने के लिए जागरूकता अभियान की बात करते हैं। अनु गोयल जी, आप पर्यावरण सेवी हैं, आप समाज सेवा से भी जुड़ी हैं, बहुत सारे चीज़ों को आप इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करती हैं समाज के लोगों के बीच में। आपको क्या लगता है कि जो प्रदूषण का कारण है वो बढ़ क्यों रहा है और आखिरकार कहाँ पे किसकी कमी है? क्योंकि कहीं ना कहीं ये पर्यावरण जो है हमारे आने वाली जो पीढ़ियां हैं, हमारे लिए तो परेशानी का सबब है ही, हमारे आने वाली पीढ़ी के लिए भी परेशानी का सबब है, और पर्यावरण को किस तरीके से हानि पहुंच रही?
जितना मैं समझती हूँ, जो हमारे सहयोगी जो बैठे हैं उन्होंने बताया कि हम लोग खुद जिम्मेदार हैं पर्यावरण को प्रदूषित करने में, तो इस बात से मैं बिल्कुल अपना इत्तेफाक रखती हूँ।
हम्म।
दूसरे, मुझे लगता है कि पर्यावरण हम लोग खुद मिलके बचा सकते हैं, जैसा कि हम सरकार भी चला रही है कि वृक्षारोपण करिए, वृक्षारोपण करिए, यहाँ तक बात समझ में आती है, लेकिन वृक्षों को बचाइए। रोपण तो कर दिया हमने, उसके बाद वो पनप रहे हैं, पुष्पित हो रहे हैं, वृक्ष का रूप धारण कर रहे हैं, पौधे रोप रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, बहुत पैसा खर्च हो रहा है, लेकिन उनको आप बचा कितना पा रहे हैं। जो जो हमारा मेन मोटिव था कि हाँ वो पर्यावरण को हम बचाएं, पौधे लगाएं, उससे फिर हमें ऑक्सीजन मिले, लेकिन वो कहाँ तक हो पा रहा है। उसके लिए मैं कोशिश ये करती हूँ कि मैंने अपने घर में ही एक बहुत बड़ा लॉन है जहाँ मैं वृक्ष लगाती हूँ, और और लोगों के लिए भी मैंने उसको स्मारिका वाटिका का नाम दे रखा है। कोई भी आए वहाँ पौधे लगाए, चाहे वो जन्मदिन का अवसर हो या कोई किसी की स्मृति में लगाना चाहे, उन पौधों में हम पानी देते हैं और उनको बड़ा होते हुए देखते हैं तो हमें लगता है हाँ वाकई हमने कुछ एक अच्छा काम किया। और बहुत अच्छा लगता है जब उन्हीं पौधों को, जो हमने पिछले पाँच सालों से मैं ये काम कर रही हूँ, लेकिन अपने स्तर पे करते रहते थे, लेकिन देख देख हमारे इस प्रयास को देखकर बहुत सारे लोग हमारे संग में जुड़ गए हैं, जो कि इसमें एक संरक्षण नाम की संस्था है मेरी, जिसमें मेन मोटिव यही है कि कैसे पर्यावरण को बचाएं, जीव जंतु, पशु पक्षी, पेड़ पौधे सबको कैसे संरक्षण दें।
हम्म। हम्म।
कोशिश यही होती है कि हम अगर किसी को उपहार भी देते हैं, जो हमारे यहाँ अतिथि आते हैं, तो हम उनको पौधा ही देते हैं।
कभी पुष्पगुच्छ नहीं भेंट करते, क्योंकि वे पुष्पगुच्छ दीजिए उसके बाद में वो ज़मीन पे आते हैं, फिर वो उससे वापस एक क्या कहना चाहिए वेस्ट हो जाते हैं वो, और जो औचित्य उनका होना चाहिए एग्जैक्टली वो हो नहीं पाता है।
हम्म।
प्लस पर्यावरण को बचाने में जो सबसे बड़ा कारण आपने भी बताया कि सरकार के तौर पे लीपा पोती हो जाती है, तो इस बात से भी मैं इत्तेफाक रखती हूँ, लेकिन उस लीपा पोती के लिए हम लोग ही जिम्मेदार हैं, हमें काम सौंपे जाते हैं और हम उसको प्रॉपरली करते नहीं हैं। यदि हम सब लोग
नहीं, ये बात तो बिल्कुल सही आपने कही, जिस तरीके से आपने कहा ना वृक्षारोपण की बात जब आती है, सरकार ने बहुत सारी योजनाएँ निकाली और कई बार हमने भी मीडिया के कैमरों के नज़रिए से देखा है कि कई संस्थाएँ, कई विभाग ऐसे हैं जिन्होंने कई, लेकिन उनको लगाने की जगह ही नहीं है या फिर लगाने के लिए उनके पास समय नहीं है और कहीं ना कहीं वो पड़े हुए एक कहते ना कि बोझ की तरह वो सड़ रहे हैं, उन पर ध्यान नहीं दिया गया। ये भी तस्वीरें हमने देखी है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये भी एक भ्रष्टाचार का दूसरा रूप है।
और वो सड़े हुए पेड़ पौधे ही प्रदूषण फैलाते हैं, क्योंकि वो सड़ जाते हैं, फिर बदबू आती है उसमें से और अनेक तरह के जो छोटे छोटे से कीटाणु हैं वो पनपने लगते हैं उसमें।
जी।
तो सबसे बड़ी हम लोग की एक सामाजिक हमारा ये दायित्व तो है कि हम लोग अगर किसी कार्य को लें तो उसको पूरा करें, ये नहीं कि बस स्टार्ट करके उसको छोड़ दिया बीच में।
हम्म
तो पौधा लगा रहे हैं तो उसको कम से कम उसका संरक्षण करें।
बिल्कुल। जी राकेश जी।
अनुराग जी, मैं इसमें कहना चाहूँगा कि आप देखिए, सरकारें जिस प्रकार से पर्यावरण को लेकर के ड्रामा करती हैं, आप हर वर्ष देखते होंगे कि बरसात के मौसम स्टार्ट होने से पूर्व में जो है वृक्षारोपण का वृहद कार्यक्रम चलाया जाता है।
हम्म
सरकार ने आज तक जितना वृक्षारोपण का कार्यक्रम चलाया, यह जब से चलाया है उस हिसाब से तो ये पूरा भारत देश जंगल हो जाना चाहिए था। सरकार ने प्रयास किया कि जियो टैगिंग कराएगी। अब सरकार की वो जियो टैगिंग कहाँ गई?
हम्म
सरकार को ये क्यों नहीं बताना चाहिए कि आज तक जब से उन्होंने जियो टैगिंग ही प्रारंभ किया है तो सरकार बताए कितने नंबर ऑफ कितने नंबर ऑफ पेड़ लगे थे और उनको कितना संरक्षण किया और कितना उनको जो है उनके वॉल बाउंड्री बनाई गई, उनका सभी पैसा, सभी जितने ये पर्यावरण के प्रति जितने सभी विभागों को पर्यावरण का हर वर्ष जो है पेड़ लगाने का टारगेट दिया जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
अब वो कितने पेड़ लगे, कि कहाँ गए वो पेड़, इनके ऊपर सब पर जो है जांच होनी चाहिए। और मेरा पूर्ण विश्वास अगर इन पर संपूर्ण रूप से जांच हो, हो गई तो जितने विभाग के मुखिया हैं जिनकी जिम्मेदारी थी उनको जेल में अवश्य जाना पड़ेगा।
अच्छा एस एन पांडे जी, जिस तरीके से हम जब मौसम की बात करते हैं तो मौसम में पर्यावरण एक बहुत बड़ा रोल एक अदा करता है।
जी जी जी।
और जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि लगातार जो अब मौसम में चेंजेस आते जा रहे हैं, जिस तरह से अभी कहा जा रहा था कि सर्दी इस बार बहुत अच्छी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा ठंड होगी, और अभी तक सर्दी उस तरीके से शुरू नहीं हो पाई है, तो कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि ये भी एक कारण है जिस तरह से पर्यावरण के साथ छेड़छाड़ हो रही है?
जी सर जी बिल्कुल, बीस सौ बीस का जो वर्ष है वो सबसे ज़्यादा गर्म, वैश्विक रूप से गर्म वर्षों में गिना जाएगा और उसी तरफ बढ़ रहा है।
हम्म
लेकिन जो इस समय ठंडक नहीं पड़ रही है उसका कारण ये है कि इस समय पूरे देश में करीब हिंद महासागर में एक चक्रवाती हवाओं का सेट क्षेत्र बना हुआ है, एक बंगाली खाड़ी में बना हुआ है और मध्य भारत के ऊपर विपरीत हवाओं का चक्रवाती क्षेत्र बना हुआ है। इसके अलावा जो डब्ल्यू डी होते हैं, जिनको हम लोग पश्चिमी विक्षोभ कहते हैं, सर्दियों में उन्हीं पश्चिमी विक्षोभ के कारण वर्षा होती है। वो डब्ल्यू डी, कल एक डब्ल्यू डी आया था जिसने पहाड़ी क्षेत्रों में गिलगित पाकिस्तान, मुजफ्फराबाद, जम्मू कश्मीर, लद्दाख में खूब बर्फबारी कराई है। लेकिन ये जैसी बाहर निकला है कि आज दूसरा अफगानिस्तान में डब्ल्यू डी आ गया।
हम्म।
तो ये जो मौसमी सिस्टम पूरे देश में कई बने हुए हैं, उसकी वजह से हवाएं, पूरी ठंडी हवाएं आ नहीं पा रही हैं। अगर ये पश्चिमी विक्षोभ एक हफ्ते का डिफरेंस पे आता है तो ठंडी हवाएं चालू हो जाएंगी, जो 16 तारीख से हम लोगों ने उम्मीद कर रखी है कि ये जो दूसरा डब्ल्यू डी आया है कल वो आ जाएगा उत्तर भारत में और अच्छी खासी बर्फबारी कराएगा और दिल्ली, पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बिजनौर, सहारनपुर तक बूंदाबांदी और थोड़ी बहुत हल्की बारिश कराएगा। इसके बाद पछुआ हवाएं ठंडी चालू होंगी, फिर शीतलहरी चालू होगी और टेम्परेचर फिर छः और सात तक आने की उम्मीद की जा रही है।
लेकिन एस एन पांडे जी, सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि जब प्रकृति की हम बात करते हैं, पर्यावरण की बात करते हैं और मौसम के साथ एक तारतम्य बिठाने की बात करते हैं, लोग वृक्षारोपण की बात तो कर देते हैं। अमूमन हमने तस्वीरों में भी देखा है कई नेता चार पांच का गुट बना के दस लोग एक पेड़ को साध के ऐसे दिखाते हैं जैसे बहुत महादानी हैं, उन्होंने बहुत बड़ा वृक्षारोपण कर दिया है।
जी जी जी, बट बट
और कई जगह जी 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 अच्छा जी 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 अच्छा, एक चीज़ ये भी है ना कि देखा जाए तो जिस तरीके से जो प्राकृतिक स्रोत हैं उनको कहीं ना कहीं हम छेड़छाड़ करते जा रहे हैं।
एक पेड़ लगाने के बाद भी उसकी सुरक्षा नहीं हो पाती है सर, सबसे बड़ी बात यह है। पेड़ तो लगा देते हैं, उसके बाद उसकी सुरक्षा नहीं हो पाती है।
अगर हम बात कर लें जैसे समरसेबल पंप की बात कर लें, जगह जगह ज़मीन का पानी बिना किसी परमिशन के समरसेबल पंप से पानी खींचा जा रहा है ज़मीन का, तो कहीं ना कहीं ये भी एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है पर्यावरण को लेकर।
जी बहुत बड़ा कारक है ये, और इससे तो पूरे शहर को खतरा होता है।
हम्म
जब पानी नीचे नहीं रहता है, सारा पानी ऊपर आ जाएगा, तो इससे शहर को बहुत खतरा होता है। इसके गवर्नमेंट ने इस पर प्रस्ताव ला रहे हैं और जहाँ तक मुझे उम्मीद है कि अब बड़े बड़े शहरों में, जो बड़े बड़े शहर हैं, Kanpur, इलाहाबाद, आगरा, लखनऊ, इन जगह फिर रोक लगेगी इस पर कि जो हर घर में पंप लगे हुए हैं जो हमारा भूमि जल खींच रहे हैं और बहुत ज़्यादा बर्बाद भी हो रहा है उसको, कि लोगों ने टंकी चालू कर दी, पता लगा बंद ही नहीं कर रहे हैं, चालू है टंकी, पानी बह रहा है, सबको पता है करे कहने कौन बंद करे, क्योंकि फ्लैट में दस लोग रहते हैं उस कैंपस में।
हम्म हम्म
तो
और सबसे बड़ी बात यह भी देखी गई है ना एस एन पांडे जी कि उसी पानी से लोग अपने वाहनों को भी धोते हैं।
जी सर,
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक है।
बिल्कुल बहुत बर्बादी होती है। जो अब की बार गवर्नमेंट ने रोक लगाई थी, जो कई महीने तक रोक रही थी, मई जून जुलाई तक, लेकिन उसमें उतनी जो फिर ख़त्म कर दी उन्होंने।
हम्म
और एक चीज़ और है, जो हर बिल्डिंग में, हर कैंपस में जो भूमि जल संरक्षण के लिए एक सिस्टम लगता है, वो लगना बहुत ज़रूरी है और इस पर गवर्नमेंट भी काम कर रही है।
हम्म
और उस पर आदेश भी जारी किए गए हैं कि बड़ी बड़ी जो बिल्डिंगें हैं उनमें भू भूमि जल संरक्षण किया जाए, उसमें सिस्टम लगाए जाए, और लोग लगा भी रहे हैं, ऐसा नहीं है।
हम्म।
मैं पांडे जी की बात से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रखता हूँ कि मैं
जी।
हम्म।
Kanpur, मैं तो Kanpur जनपद का ही रहने वाला हूँ। Kanpur में जिन संस्थाओं को इसकी जिम्मेदारी है, Kanpur विकास प्राधिकरण, उसने किसी भी जगह पर जो है ये जिस भूमि जल संरक्षण की बात कर रहा है, उनकी अपनी सरकारी बिल्डिंगों में भूमि जल संरक्षण नहीं, वो क्या दूसरों के बारे में कार्रवाई करेंगे?
हम्म।
पहले वो अपना अपना घर देखे, इसके बाद बात करें।
नहीं नहीं जी, योजनाएं हैं, उनका कार्यान्वयन नहीं हो रहा है, ये कह सकते हैं आप।
पांडे तो ये कार्य पांडे जी इसका क्रियान्वयन कौन कराएगा?
जी।
ये सरकार के सरकार के जो जिम्मेदारी है, जिन जो हमारे कर के पैसे पे जो लोग टैक्स वेतन ले रहे हैं उनकी जिम्मेदारी, वो जब जाते हैं वो तो जेब में रुपए लेकर के चले आते हैं, तो जिम्मेदारी किसकी है ये?
जी जी। हाँ, बहुत बहुत सी ऐसी भी
ये
नहीं लेकिन
स्थितियाँ हैं।
विभागीय जिम्मेदारी है, जो विभाग के लोग हैं उनको ये अपना दायित्व निभाना चाहिए कि प्रॉपर जिस काम के लिए पैसा आ रहा है उस काम में ही लगाएं, ना कि
हम्म हम्म।
जी।
अपने घर लेकर चले जाएं, जितना मैं समझती हूँ।
नहीं लेकिन जिम्मेदारी कहीं ना कहीं देखिए, जिम्मेदारी अगर हम केवल विभागों के ऊपर डाल दें तो एक तरह से देखा जाए तो हमने पल्ला झाड़ लिया।
जी जी।
लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि कारण हम हैं, कारण हम हैं।
इसके लिए हम सभी जिम्मेदार हैं।
देखिए, कचरे की व्यवस्था की गई तो देखा जाए तो कचरे के लिए जिस तरीके से पूरा प्लान किया गया, लेकिन आज भी हमारी आदत है हम कचरा सड़क के बाहर ही फेंकेंगे, कचरे के डब्बे में नहीं डालेंगे।
जी।
वो क्या है, नालियों के थ्रू जा रहा है, वो कहीं ना कहीं कचरा फैल रहा है, पर्यावरण को प्रदूषित कर रहा है। आज
नहीं, आप सड़क पे देखिए, लोग खिड़की खोल के कचरा।
मिलेगी जगह जगह अलाव जलाए जाएंगे, अलाव जलाने के लिए लकड़ी लाई जाएगी, लकड़ी लाई जाएगी तो कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि अब हो सकता है कि वो लकड़ी लाने के लिए पेड़ों को काटा जाए।
जी।
दूसरी बात ये कि कई जगह लोग टायर तक जला देते हैं, इसका सुबह सुबह हमने काला धुआं भी देखा है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं पर्यावरण को प्रदूषित कर रही हैं और हमारी सांसों में पहुंच रही।
बिल्कुल, लकड़ी का कोयला जलाते हैं, पत्थर कोयला जलाते हैं, वो सारा बहुत प्रदूषित करता है। और जबकि बड़े शहरों में हम लोगों के लिए सबसे नुकसानदायक तो व्हीकल ही हैं, जो व्हीकल हैं वो सबसे नुकसानदायक।
हम्म जी जी।
अनुराग जी, जहाँ तक कूड़े की बात कर रहे हैं आप, तो ये हम लोग का दायित्व तो घर से भी शुरू होता है कि हम गीला कूड़ा और सूखा कूड़ा अलग अलग रखें और उनको जो गीला कूड़ा है उसको हम खाद के रूप में भी अगर आप हमारे घर में कोई जगह है तो वहाँ रखकर उसको एक तरफ भी अगर हम डंप कर दें तो वो शायद धीरे धीरे खाद में परिवर्तित हो जाए, उसी को हम पेड़ पौधों में डाल दें और सूखे कूड़े को जो भी हमारे परिवर्तन की गाड़ियाँ ये आती हैं प्रॉपर डालें।
हम्म हम्म
तो ये गृहिणियों की भी जिम्मेदारी है और संग संग
आप चाय की पत्ती इतनी घरों में होती है, उसको भी आप यूज कर सकते हैं, खाद के रूप
जी।
जी हाँ, मैं नहीं मैं करती हूँ, मैं चाय की पत्ती को भी यूज़ करती हूँ एंड प्रॉपर जो हमारे कैंट जो जितने ये वाटर आरओ हैं उनका
में गमलों में डाल सकते हैं, ये सब आप जी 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 ये सब कर सकते हैं आप।
हम्म।
जो पानी निकलता है उन उन पानियों को पानी को अगर आप पौधों में डालिए तो वो भी बहुत अच्छा होता है, वो पानी भी वेस्ट नहीं करते।
नहीं अनु जी, लेकिन एक चीज़ और भी देखनी पड़ेगी जब हम पर्यावरण की बात करते हैं।
जी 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 जी
हमने अपने घरों में बहुत सारे पौधे लगा रखे हैं, कई तो शो पीस के तौर पे बना रखे हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि लोगों को इस तरीके इस चीज़ के लिए जागरूक किया जाए कि मनी प्लांट जैसे या एलोवेरा जैसे या नागफनी जैसे ऐसे प्लांट्स जो क्लीन करते हैं,
हाँ। हाँ। हाँ।
जी।
गंदगी को सोखते हैं और कहीं ना कहीं आपके जो आसपास का वातावरण है उसको क्लीन करते हैं, जिसमें एलोवेरा एक सबसे बड़ा अहम रोल निभाता है।
बिल्कुल अनुराग जी, बहुत बिल्कुल।
तो ऐसे ऐसे में ऐसे पर्यावरण के लिए ऐसे पौधे जो कहीं ना कहीं एक देन है, वरदान है, उनको सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपने घर में प्लांट करें।
सर हम लोग इसके लिए ट्रेनिंग करते हैं, हमारा चंद्रशेखर आज़ाद कृषि विश्वविद्यालय बाकायदे ट्रेनिंग करता है, जिसमें हम लोग किसानों को और लोगों को शिक्षित करते हैं कि आप यही प्लांट अपने घर में लगाइए, इससे पर्यावरण भी ठीक रहता है और मेडिसिनल प्लांट भी उसके साथ है उसमें।
जी। लेकिन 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 बात लेकिन जी, लेकिन एस एन पांडे जी, लेकिन वो चीज़ जो है आम नागरिक को नहीं पता होती। आम नागरिक तो क्या गुलाब लगाएगा, आम नागरिक तो क्या बॉन्टी लगाएगा, जो चाइनीज़ चाइनीज़ फ्लावर्स हैं उनको लगाएगा, या फिर देखा जाए तो कनेर लगाएगा, इनको लगाएगा।
जी।
क्या आपको नहीं लगता पीपल, बरगद, नीम, मनी प्लांट, एलोवेरा, इस तरीके के जो पौधे हैं जो वातावरण को क्लीन करने का काम करते हैं, इसके लिए लोगों को पहले जागरूक करना चाहिए?
जी हाँ, वो हम लोग वो हम लोग की ड्यूटी है कि हम लोग उस उसको जागृत करें हमारे नागरिकों को।
जी।
और उसी के लिए मैं मेरे घर में मनी प्लांट, नीम, तुलसी, कपूरी तुलसी,
हम्म।
आंवला।
नींबू, ये सारे वृक्ष हैं। और जब हम मैंने अभी आपसे शायद इस चीज़ को शेयर किया था कि जो अतिथि आते हैं उनको भी हम पौधा ही देते हैं उपहार स्वरूप, तो उसमें मनी प्लांट होता है, मीठी नीम होती है और गिलोय भी होती है, एलोवेरा भी होता है।
हम्म।
ये सब हमारे घर में हमने उनको लगा रखा है। हम उसमें पैसा भी नहीं खर्च करते हैं, हम सच बता रहे हैं, क्योंकि जो संरक्षण है उसका कोई संरक्षक नहीं है।
हम्म।
ये मेरी एक अपनी दिमाग की उपज थी और वो संस्था मैंने डेवलप की और अपने स्तर पे मैं उसको आगे बढ़ा रही हूँ। जो भी है, जो हमारे कुछ मेंबर्स अब बने हैं कि नहीं हम आपके संग जुड़ना चाहते हैं, वो जो धनराशि आती है उसी से हम लोग प्लांट्स खरीदते हैं। मतलब प्लांट्स क्या, प्लांट होल्डर्स खरीदते हैं जो हमें देना होता है। और अनुराग जी, जो पुष्प गुच्छ की जगह आप विश्वास मानिए, हमारे घर में आम का पेड़, नींबू का पेड़ है, तो मैं उसकी डलिया बना के, नींबू का जो मौसम होता है उसमें नींबू का एक हमने डलिया बनाई और वो अतिथि को दी, जो नींबू सभी लोग को पता है कि इस समय तो बहुत ज़रूरी था।
हम्म हम्म।
तो इस तरह से हम ही लोग आगे बढ़ें, धीरे धीरे पुष्प गुच्छ को हटाकर और पौधे प्रदान करें और ऐसे ही कुछ नेचुरल चीज़ों के संग रहें, तो मेरे ख्याल से ये भी हमारे पर्यावरण को आगे बढ़ाने में और पर्यावरण को सुरक्षित जी जी।
लेकिन एक चीज़ लेकिन एक चीज़ यहाँ भी माननी पड़ेगी राकेश जी, आप भी समाज से जुड़े हुए हैं, आपने भी देखा होगा बहुत सारे लोग क्या करते हैं, प्लॉट अपने जो प्लॉट्स होते हैं, खाली प्लॉट, उसमें यूकेलिप्टस जैसे पेड़ उगा देते हैं।
हाँ, गलत है,
और आपको पता है कि यूकेलिप्टस का एक पेड़ कम से कम पाँच हज़ार रुपये का जाता है, और वो यूकेलिप्टस का पेड़ क्या करता है, अपने ज़मीन के पानी को सोखता है।
बहुत हानिकारक है। जी जी।
तो ये जो चीज़ है, ये इसको लोगों ने बिजनेस बना रखा है।
तो ये आप सोचिए कि गाँवों में भी मैंने देखा है, इंटीरियर में जाके लोगों ने यूकेलिप्टस के बहुत सारे पेड़ खड़े कर दिए। देखने में तो लगता है कि हाँ पर्यावरण साफ हो रहा है, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो ज़मीन का पानी साफ हो रहा है। तो ये आपको नहीं लगता कि इस पे सरकार को कोई नियम लाना चाहिए?
इस पे इस पे नियम कौन लाएगा? इस पे सरकार ही तो नियम लाएगी। सरकार ने ही तो पहले इनको सरकार ने ही तो इनको बढ़ावा दिया। अब सरकार की जिम्मेदारी है, अगर सरकार ने कोई शोध किया है कि पानी सोख रहे हैं तो सरकार के स्तर पर कार्रवाई करनी है।
हम्म
सरकार सरकार इस पर कार्रवाई करे। इस पे इस पे अगर पूरी तरीके से बैन हो जाएगा, ऊपर से ही जब बैन हो जाएगा तो नीचे पेड़ नहीं लगेंगे।
हम्म
अब ये जिम्मेदारी भी टोटल सरकार की है, आम आदमी की जिम्मेदारी नहीं है।
अब इसके लिए जो देखिए सर, पॉलीथीन पे रोक लगाते हैं, अगर उनको पूरा फुल फ्लैश रोक लगानी है तो क्यों नहीं पॉलीथीन सारी बंद कर देते हैं?
जी जी जी। सबसे बड़ी बात तो ये कि फैक्ट्रियां बंद होनी चाहिए।
फैक्ट्रीज बंद हो सबसे पहले ना,
तो
हम्म
मैन्युफैक्चरिंग बंद हो जाए उसकी।
उसमें सरकार के अपने कुछ नियम कानून होते हैं, क्या उनका सिस्टम होता है, उनको अपना आय भी देखनी है,
लेकिन समस्या ये है ना एस एन पांडे जी कि राजस्व कहाँ से
राज्य से
राजस्व कहाँ से आएगा, सरकार
आएगा, राजस्व का सवाल आ
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं महाराज,
चलानी
जाता है।
अब सर सरकार की तो अधो हर मामले में अधो स्थिति होती है।
है, हर चीज़ चलाना, ये सब चीज़ें होती हैं।
अब अब आप देखेंगे, जैसे मैं एक छोटा सा उदाहरण दूंगा, जिले के जिला अधिकारी आबकारी विभाग का भी हेड होता है और मद्यपान निषेध अधिकारी भी होता है।
हम्म
जी,
उसी से कहते हैं कि जो है दारू ज़्यादा न बिकने पाए और उसी से कहते हैं राजस्व ज़्यादा लेकर के आओ। तो ये अपने यहाँ हिंदुस्तान में एक ही आदमी को दोनों पावर दी गई हुई है। तो ये तो ये तो मूर्ख बनाने का मामला है।
नहीं, लेकिन जिस तरीके से अब एक बात करें कि जिस तरीके से करोड़ों रुपए खर्च किए गए, अगर हम थोड़ा सा हट के चलें, नमामि गंगे प्रोजेक्ट की तरफ देखें, सीसामऊ नाला बंद कर दिया गया, ठीक है, लेकिन क्या अभी भी नाले बंद हुए हैं? क्योंकि गंगा जो गंगा एक एक ज़माने में कहा जाता है कि गंगा का पानी ऐसा है कि जो कभी ख़राब नहीं हो सकता, सालों साल आप अपने घर पे स्टोर करके रखिए, उसमें कीड़े नहीं पड़ते,
जिसमें कीड़े नहीं पड़ते हैं कभी अगर वो शुद्ध।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक।
और इतना सही पानी होता है कि अगर आप पी लीजिए तो आपकी जो बीमारियां हैं वो दूर हो जाएं। लेकिन अब जो पानी है वो ऐसा है कि आप पी लीजिए तो आपको जो बीमारियां नहीं है वो भी कहीं ना कहीं बीमारियां हो जाएं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सच्चाई ये है कि क्या अभी तक आप इंप्लीमेंट कर पाए हैं उन चीज़ों को, करोड़ों रुपए खर्च करके सिर्फ अटल घाट का सुंदरीकरण दिखा के कि लोगों को जो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, बाकी घाटों की स्थिति, और उसके बाद सबसे बड़ी बात है पर्यावरण की क्या स्थिति है। आज भी देख लीजिए, अगर हम देखा जाए तो कहीं ना कहीं पर्यावरण को गंदा करने के लिए लोग अभी भी पहुंच जाते हैं, धीरे से चुपके से एक पॉलीथीन धीरे से सरका देते हैं गंगा में।
हाँ,
हाँ,
तो ये इस पर बैरियर कब लगेगा?
असलियत में इसके लिए
इस पे बैरियर इस पे बैरियर के लिए मैं ये तो कहना चाहूँगा, जब तक लोग स्वयं नहीं जागरूक होंगे। अब दीपावली ऐसे पर्व पे आपने देखा
बात सबसे बड़ी बात,
हम्म।
कि लोगों ने जिन जिन देवी देवताओं को पूरे साल पूजते हैं, वो जो है जा करके अपने भगवान के देवी देवताओं को जाके सड़क के किनारे रख देते हैं।
सड़क के किनारे।
उनसे पूरा साल जो है याचना करते हैं, उनसे भीख की तरीके मांगते हैं, मुझे ये दे दो वो दे दो, और जा करके उनको जो है रोड के किनारे रख देते हैं।
राकेश जी, ये चीज़ तो आपको मैं बताऊं कि गणेश उत्सव के बाद भी ये होता है हाल।
नहीं,
आप गणेश उत्सव के बाद देख लीजिए, आपको मैंने आपको बताऊं मुंबई वगैरह के जो हाल हैं वो ये होते हैं कि आप एक दिन विसर्जित कीजिए, नेक्स्ट डे अगर आप, आप, आप पहुंच जाइए बीचेस पे तो आपको आधी मूर्तियां सब सड़क पे मिल जाएंगी, बाहर मिल जाएंगी, बिल्कुल बीच के किनारे आपको मिल जाएंगी, समंदर उठा के कचरा फेंक देता है।
हाँ, तो सागर में जाके विसर्जन करते हैं, हाँ, समुद्र में।
तो अब आप देखिए स्थिति ये है कि हम धार्मिक आस्था की बात अगर हम किनारे कर दें तो कहीं ना कहीं पर्यावरण को गंदा हम ही कर रहे हैं। बहुत सारी जी।
जैसा हमने बताया था आपको सक्सेना साहब कि जो इंसानी कारक है, चाहे पर्यावरण हो, चाहे मौसम हो, चाहे वेदर हो, चाहे हमारे गंगा जमुना या कोई भी नदी है, जिसमें ये सारा सबसे बड़ा इंसानी कारक ही है।
हम्म। नहीं तो 426 AQI पहुंच गया Kanpur का और सातवां सबसे प्रदूषित देश, प्रदूषित शहर बन चुका है देश में।
यहाँ रहने का मतलब है कि आपकी एज दस साल कम, अगर आप सत्तर साल जी रहे तो साठ साल ही जिएंगे, अगर आप Kanpur शहर में सांस ले रहे हैं।
नहीं तो सर ये बताइए कि इसके लिए ठोस कदम क्या उठाए जाएं, इस पर भी तो जी।
इसके लिए भाई देखिए, जो संस्थाएं हैं, जैसे हमारा विश्वविद्यालय है, उसमें जब पराली जल रही थी तो हम लोगों ने किसानों को जागरूक किया, किसानों, और इसके बाद सरकार ने भी कुछ नियम बनाए थे कि अगर कोई पकड़ा जाता है उस पर पेनल्टी होगी।
हम्म।
तो ये सारे काम हुए जिससे किसान को समझ में आया। तो अब की बार जो हम लोगों ने देखा गांव में जाके, तो किसानों ने खैर पराली कम जलाई और किसानों ने उसी को कल्टीवेटर से अपने खेत में थोड़ा उस पर, लेकिन टाइम लगता है जागरूकता में।
नहीं लेकिन लेकिन बात यह नहीं एस एन पांडे जी, नहीं नहीं समय लगता है, लेकिन एस एन पांडे जी आप इस चीज़ को इत्तेफाक
जी कोई भी बात जब जहाँ समझाने पे आती है ना तो उसमें धर्म और आस्था सबसे पहले आ जाते हैं।
जी
जैसे अभी छठ पूजा होके गई है,
नहीं अगर
जी जी।
घाटों पे आ, फल फूल पत्ती सब, एक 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 जगह सभा चल रही थी और उसमें ये स्वच्छता और खुशहाली की बात हो रही थी, वहाँ किसी का एक प्रपोजल आया कि हम लोग जाके घाटों को साफ करेंगे।
हम्म हम्म
तो मेरा ये कहना था हम लोग क्यों करेंगे, आप एजुकेट करिए उनको कि आप यहाँ आए हैं, आपकी आस्था को प्रणाम करते हैं, हम आपने सब कुछ चढ़ाया है, आप वापस जब जाएं तो उसको उठा के ले जाएं। हम जाके साफ करेंगे तो हम उनको एक मैसेज दे रहे हैं कि ठीक है आप गंदगी फैलाइए, हम साफ करने के लिए आपके पीछे खड़े हैं। तो ये गलत मैसेज था।
हम्म
तो मैंने उसको एजुकेट करिए कि ठीक है आपके सब कुछ ठीक है, लेकिन अपनी गंदगी, उसको गंदगी नहीं कह सकते, वो जो आस्था के फूल हैं, जो भी जिस भी चीज़ का प्रतीक है, उनको आप स्वयं एक थैला लेके आएँ और जब आपकी पूजा समाप्त हो जाए लेके जाएं। जहाँ तक मूर्तियों के विसर्जन का बात है, उसके लिए भी मैंने पहल की कि हमने कभी भी नहीं रखा।
हम्म
जब मैंने खुद देखा, जैसे सब लोग अभी चर्चा कर रहे हैं कि सड़क के किनारे, बिल्कुल सच है कि जिनको आप इतनी निष्ठा से और आस्था से लेके आते हैं उसको आप सड़क पे छोड़ देते हैं। तो उसके लिए भी हमने अपने लॉन में ही बड़ा एक गड्ढा खोद के सारी मूर्तियां वहाँ पर ही उनको विसर्जित करते हैं, जिससे कि कम से कम हमें ये सेटिस्फेक्शन रहे कि हाँ वो हमारे पास ही है, हमारे लॉन में है, जो कुछ जैसा भी है। तो ये हम लोग खुद ही शुरुआत करें हर चीज़ की, तो मेरे ख्याल से सब लोग मिलकर काम करेंगे इन विषयों पर तो शायद सफलता मिल जाए हम लोग को। हर चीज़ के लिए हम सरकार पर और एडमिनिस्ट्रेशन पर निर्भर ना रह के खुद कोशिश अपने आप करनी चाहिए हम लोगों को, जितना मैं समझती हूँ।
जी जी यही सबसे बड़ी बात है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जी हमें लोग करनी पड़ेंगी, उसमें सभी हैं हम लोग। हाँ कुछ तो होती हैं कि योजनाएं चालू होती हैं।
देखिए सबसे बड़ी चीज़, देखिए सबसे बड़ी चीज़ क्या होती कि आखिरकार सरकार कब तक सिखाएगी, कब तक इमला पढ़ाएगी?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
क्योंकि जिस तरीके से देखिए हम अगर हम स्वास्थ्य की बात करें या अगर हम सफाई की बात करें, जिस तरीके से बहुत बड़ा एक प्रारूप चलाया गया सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार ने भी चलाया, जिसमें अमिताभ बच्चन जैसे लोग उतरे और उन्होंने लोगों को समझाया कि दरवाज़ा बंद हो तो बीमारी बंद, कहीं ना कहीं आप बाहर निकल कर शौच मत करें, उसके लिए शौचालय निर्माण करवा दिया गया। सरकार तो कोशिश कर रही है, लेकिन क्या ये चीज़ें स्वतः हमें नहीं आनी चाहिए?
हाँ।
हमारी संस्कृति क्या कहती है? आज भी आपको बताऊं, कुछ गांव ऐसे हैं जहां लोग तालाब के किनारे शौच करने जाते हैं, लेकिन आपको बता दूं, अगर धर्म से जुड़ी बात अगर है तो मनुस्मृति में साफ कहा गया है कि जहां पे तालाब हो, पानी हो, नहर हो, वहां पे नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल। वहाँ नहीं करना चाहिए। बिल्कुल ये विसर्जन नहीं होने चाहिए।
तो ये तो ये जो चीज़ें हैं, क्या ये अगर संस्कृति की बात करें तो संस्कृति के विरक्त हम क्यों चले जाते हैं अगर हमारी संस्कृति में?
देखिए
अगर अपने यहाँ संस्कृति का पालन कराना है जिसमें आपको भय व्याप्त करना पड़ेगा, बिन भय होए न प्रीत।
हम्म
इसमें हर चीज में आपको सरकार को पेनाल्टी लगानी होगी, पेनाल्टी लगानी नहीं पेनाल्टी वसूल भी करनी होगी। तब
जी जी बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने राकेश जी।
हाँ बिल्कुल ठीक है।
अगर पेनल्टी की बात करें तो जैसा आपने कहा पेनल्टी की बात, तो आपको याद होगा कि नगर निगम ने पिछले बार जब पिछली आ, सर्दी थी तो पिछली सर्दी में ये कहा था कि जहां भी हमें टायर जलता मिला, कचरा जलता मिला, पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये जुर्माना वसूलेंगे। जो व्यक्ति खुले में कहीं ना कहीं लघुशंका करता दिखा, इस तरीके की हरकत करता दिखा, तो उससे पैसे वसूले जाएंगे। लेकिन अगर सही मायनों में देखें तो गली में गलियों में आज भी लोग बदस्तूर गंदगी फैला रहे हैं, चाहे वो किसी भी तरीके की हो। लोगों की मानसिकता ये हो गई है, कोरोना काल के साथ साथ जुड़ गई है कि सरकार ने सड़कों पे यूरिन करने के लिए जगह तो बना दी है, लेकिन लोग वहां ना जाकर के साइड में जाकर सड़क पर ही करने की आदत एक बनी हुई है। तो ये जो एक मानसिकता है हमारी और आप जैसे लोगों की, इसको सुधारने की ज़रूरत है कि नहीं? बड़ी बड़ी गाड़ियों से उतरेंगे, मैंने हाईवे आपने भी देखा होगा हाईवेज पे बड़े बड़ी गाड़ियों से उतरेंगे, लेकिन गंदगी करने में भाई साहब उनको शान लगती है, क्योंकि भाई बड़ी गाड़ी से उतरे हैं। दूसरी बात, सिगरेट का धुआं जो है, जिसको हम लोग कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी चीज़ मानते हैं, बावजूद उसके क्या ये एक कारक नहीं हो सकता? अगर प्रदूषण की अगर हम बात करें, प्रदूषण में सबसे बड़ा कारण।
बिल्कुल, अगर कोई एक सिगरेट पी रहा होता है व्यक्ति तो उसका बराबर असर आपको भी होता है।
चार लोग अफेक्टेड होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल।
और जिस तरीके से पॉल्यूशन है एस पांडे जी, कहीं ना कहीं देखा जाए तो कम से कम पंद्रह सिगरेट का धुआं तो हो गई एक आदमी के लिए।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो ए क्यू आई है, इसको कैसे आप ये बताइए कि क्या चीजें की जाएं?
सर, इसके लिए जैसे हम लोगों ने एडवाइजरी जारी करी थी, उसके लिए कहा था कि चाहे वो प्राइवेट कंस्ट्रक्शन हो चाहे गवर्नमेंट का कंस्ट्रक्शन हो, वहाँ पे लगातार पानी का छिड़काव किया जाए।
हम्म
तो उस पर भी होता है। जैसे मेट्रो कंस्ट्रक्शन हो रहा है, जो धूल के छोटे पार्टिकल्स होते हैं सबसे ज़्यादा हार्मफुल यही हैं। इसके बाद जो व्हीकल का धुआं होता है जिससे लेड निकलता है और भी कई इस तरह के तत्व हैं जो हमारे लंग्स को बिल्कुल दिक्कत करते हैं।
नहीं, लेकिन अगर लेकिन जिस तरह से हसन पांडे जी आपने पानी के छिड़काव की बात कर दी, आपको याद होगा शायद अभी कि नगर निगम ने दो गाड़ियां खरीदी हैं पूरे शहर के लिए, इतने बड़े शहर के लिए सिर्फ दो गाड़ियां जो बारिश की बौछार कर देती है बिल्कुल दिल्ली की तर्ज पे।
वो वो जी जी। जी जी। हाँ। हम्म दिल्ली के तरीके से।
आपको लगता है कि Kanpur जैसे शहर में सिर्फ दो गाड़ियां काफी हैं नगर निगम के लिए? क्यों राकेश जी?
बिल Kanpur में या आप प्रशासन के स्तर जो बात करेंगे वो कुल कुल उपहास उड़ाने के लिए सारा काम कान वो जो है उपहास उड़ाया जाता है।
हम्म
केवल दो गाड़ियों, इतना कम, Kanpur की जनसंख्या साठ लाख साठ लाख से अधिक है और यहाँ पे दो गाड़ियों से ऊँट के मुंह में जीरा है। ये केवल कुछ लोगों के व्यक्तिगत हित के लिए किसी ने गाड़ियों में टेंडर कर लिया होगा, किसी के व्यक्तिगत कोष में आया होगा, वो किसी न किसी बहुत ही करीबी लोगों को वो टेंडर होगा, उसमें से उनके ही लोग लग गए होंगे और वो सब कागज कागजों पर केवल खेल होता रहेगा।
हम्म
डीजल कुछ दिनों के बाद देखेंगे डीजल पेट्रोल चोरी का बड़ा मामला बड़ा मामला निकल करके आएगा।
अनु गोयल जी, पर्यावरण की जब बात आती है तो बहुत सारी संस्थाएं मैदान में दिखाई पड़ती हैं, बहुत सारे एनजीओज मैदान में दिखाई पड़ते हैं और कहीं ना कहीं देखा जाए तो एक, एक कहते हैं ना, प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया, प्रोजेक्ट किया, फाइल सबमिट की, पैसा आया, पैसा लिया, बंदर बांट हो गया, एनजीओ ने फ़ोटो छपवा ली, एनजीओ ने किसी गेस्ट को, बड़े नेता को बुलवा के कुछ चीज़ें दिखा दी, हाँ भाई हमारी फाइल मेंटेन, हमारा काम पूरा।
जी। जी। बिल्कुल।
लेकिन ये जो पर्यावरण के नाम पे काम चल रहा है, जो संस्थाओं को कहीं ना कहीं ये चीज़ें करनी चाहिए, आपको लगता है कि क्या वो कर रही हैं?
देखिए, काम तो करना चाहिए, लेकिन काम ईमानदारी से करना चाहिए।
हम्म।
जैसे मैंने पहले भी आपसे इस बात को किया था कि एनजीओज बन रहे हैं या संस्थाएं काम कर रही हैं पर्यावरण पे, और बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप कि फ़ोटो खिंचा ली और बस हो गया काम उनका, अखबार में निकल गया, काम पूरा हो गया। यही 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 रीज़न है कि मैंने एक प्रण लिया है कि भाई कोई चीज़, जैसे कहते हैं ना चैरिटी बिगिंस फ्रॉम होम, तो खुद से शुरुआत करिए।
हम्म हम्म हम्म
इसीलिए अपने संसाधनों से, सीमित संसाधनों से अपने घर में ही लॉन को वहीं पर वृक्ष रोपने हैं। उसमें शायद अनुराग जी हमारी आपकी पहली मुलाकात होगी, कोई पेपर में नहीं छपाना, किसी को बुलाना नहीं, मुझे काम करना है मतलब काम करना है। इत्तेफाक की बात है कि कहीं किसी को मालूम पड़ जाए, वो कह दे कि हाँ चलिए आप पर्यावरण के लिए काम करते हैं, जैसा कि आज ये हो रहा है, तो ठीक है। आ, लेकिन मैं उन संस्थाओं में नहीं हूँ, ना कोई एनजीओ है मेरा, ना किसी से आ, कोई रजिस्ट्रेशन है अभी हमारी संस्था का।
हम्म हम्म।
लेकिन मुझे लगता है कि जितने लोग मेरे संग जुड़ के इस काम को आगे बढ़ाना चाहें उनका स्वागत है, लेकिन हाँ निस्वार्थ भाव से, पब्लिसिटी के लिए नहीं, एक्चुअल पर्यावरण की सुरक्षा के लिए।
नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से देखिए, नहीं अनुगोल जी, सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए मुझे नहीं लगता, और एस एन पांडे जी आप भी इत्तेफाक रखेंगे कि जब बात पर्यावरण की आए, जब बात प्रदूषण की आती है और जब बात हमारे आपके और हमारे आने वाली पीढ़ियों के जीवन और भविष्य की बात आती है, तो मुझे नहीं लगता कि किसी पर्यावरण, देखा जाए पर्यावरणविद की ज़रूरत पड़ेगी या किसी समाज सेवी की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये हमारा अपना आपका नेचर है, ये हमारी आपकी प्रकृति है।
जी जी जी। हाँ। हम्म। खुद
अगर हम अपनी प्रकृति के साथ ही छेड़छाड़ कर रहे हैं तो इसका मतलब हमने मानव जाति को तिरस्कार, तिलांजलि दे दी है।
इसका जवाब मैं पांडे जी की तरफ से मैं देना चाहूँगा कि हम लोग के अपने शास्त्रों में या हम लोग के धर्म ग्रंथों में लिखा गया कि गंगा को हम माँ मानते हैं, ठीक है।
जी जी बिल्कुल।
बिल्कुल ठीक।
और आपने देखा होगा लंदन में वो गंगा को माँ तो नहीं मानते, ये
हम्म
हाँ।
टेम्स नदी वहाँ बहती है, ठीक है,
हम्म हम्म
हाँ।
परंतु उनके यहाँ देखिए उनके, उनके यहाँ नदी कैसी बह रही है और अपने यहाँ हम लोग गंगा को माँ मानते हैं।
असलियत में सर हमारे यहाँ पहले क्या था,
गंगा को देख लीजिए अपने यहाँ पर हम लोगों ने जिसका जिसको जिसका जिसका आदर किया उसका निरादर जरूर किया, चाहे वो भगवान की बात हो, गणेश लक्ष्मी की बात हो, उनकी आपने उनके हालात देखे हुए हैं, चाहे गंगा माँ की, चाहे हिमालय को जाकर देखेंगे, हिमालय को हम लोगों के शास्त्रों में बताया गया था कि जो भी चीज़ों से हमें फ़ायदा होगा उनको सबको हमने देवी देवता के रूप में माना, हिमालय को हमने जो है देवता माना, नाग को हमने जो है
हम्म।
देवता माना,
देवता माना, तुलसी को माता माना, क्योंकि इन सबसे फायदा था।
हमारे यहाँ असलियत में चीज़ें पुराने
परंतु हम लोगों ने
जी जी।
बुजुर्ग के लोगों द्वारा
उनका उन
जी जी।
धर्म के साथ जोड़ दी गई थी कि लोग माने इसको।
वही मैंने कहा,
लोग माने, पर
कहीं कोई ईश्वर के साथ जोड़ी, कोई धर्म के साथ जोड़ दी गई थी कि लोग इस पर मानेंगे, ये कारण था उसका, और लोग मानते भी।
पर परंतु पांडे जी हम लोगों ने उसको जीवन में ना उतार पाए कि हम लोग जिसको जैसे गणेश लक्ष्मी की मूर्तियों को पूरे साल पूजा करने के बाद हमने हमने जो है हमने स्वयं अनादर किया
हम्म।
बताइए, उठा के बाहर रख देते उनको।
उनको, पेड़ पौधों के पेड़ के कहीं किसी पेड़ के किनारे खड़ ल,
जी
नहीं, लेकिन अगर देखा जाए तो कारण तो देखा जाए पर्यावरण को अगर असल में बिगाड़ने का जो सबसे बड़ा कारक है मानव जाति, समुंदर से मछलियों को निकाल के बेचने की बात हो या पर्यावरण जंगलों को नष्ट कर करने की बात हो
वो हम खुद हैं, स्वयं हैं।
जी जी।
या लालच के चक्कर में गेंडों की गेंडों का शिकार, जीव जंतुओं का शिकार, इस तरीके का जितना भी जो भी चीज़ें कारक हैं वो हम और आप ही तो हैं।
नहीं, वो उससे मैं इत्तेफाक रखता हूँ कि मैं हूँ, लेकिन इसमें
नहीं तो जगन आपको नहीं लगता कि ये जो कारण हैं, जो मनुष्य हमारे जैसे आप जैसे मनुष्य ये कारण कर रहे हैं, कारक बने हुए हैं, इस अब इस चीज़ को प्रदूषण फैलाने को एक जघन्य अपराध के तौर पे माना जाए, इसके लिए कठोरतम दंडात्मक कार्रवाई होनी चाहिए, आपको नहीं लगता क्या?
नहीं, कठोरतम दंड दंडात्मक कार्रवाई अवश्य होनी चाहिए, लेकिन इसमें सरकारों की मुख्य भूमिका है।
हम्म।
सरकारों ने अभी पराली जलाने पे सरकार ने रोक लगाई हुई है। अब ये पराली जलाने पर रोक लगा दी, सरकार को इन किसानों के लिए भी तो सोचना चाहिए था कि ये पराली ना जलाए, उसके लिए क्या मैकेनिज्म, क्या सब्सिडी सरकार दे रही है, सर
हाँ, उसके लिए हम लोगों ने
सॉल्यूशन क्या है?
सोल्यूशन क्या है, समाधान
हम लोगों ने सोल्यूशन दिया,
मना तो कर दिया, लेकिन
क्या है? अगर किसी
हमारे
क्या करें उसके लिए?
ने नहीं जलाया तो उसके लिए क्या प्रोत्साहन देगी सरकार,
विश्वविद्यालय ने उस पर जी जी उस पर सोल्यूशन दिया गया कि
एस एन पांडे जी, जिस तरीके से देखिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एस एन
प्रोत्साहन राशि क्या
उस पराली को
पांडे जी, नहीं नहीं,
है,
आप कल्टीवेटर से खेत में जोत दीजिएगा तो उसको खाद का काम करती है,
एस एन पांडे जी से सवाल है। जी जी जी।
प्रोत्साहन क्या है, प्रोत्साहन राशि क्या है उस पर?
हाँ। लेकिन उसमें किसानों खर्च होता है, पहले वो पानी लगाए, इरिगेशन का खर्चा उसका आ गया, फिर वो उसमें जुताई करे।
हम्म हम्म।
बात ये होती है कि कोई काम करने के लिए अब किसान के पास इतना पैसा तो होता नहीं है कि वो फिर डीजल डालेगा, ट्रैक्टर लाएगा या जुताई करेगा, फिर ऊपर पराली करेगा। लेकिन अब की बार जो हमने देखा है गांव में जाके लोगों ने उसको माना, भले तीस परसेंट माना हो, चालीस परसेंट माना हो, लोग धीमे धीमे मानते।
नहीं, लेकिन एस एन पांडे जी, आपको नहीं लगता जिस तरीके से विश्वविद्यालय रिसर्च करता है, वैज्ञानिक आप जैसे लोग रिसर्च करते हैं, उसके बाद कोई चीज़ निकल के आती कि ऐसा करेंगे तो सुविधा हो सकती है, लेकिन उसमें जब खर्चे की बात आती है तो आपको नहीं लगता कि आपको वहाँ तक आवाज़ पहुँचानी चाहिए कि ये गरीब किसान उतना खर्चा कैसे करेगा जो अपनी फसलों अपनी फसलों के लिए पानी तो ला नहीं पा रहा है, वो इसके लिए कैसे पानी लेकर आएगा?
जी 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 बिल्कुल।
जो पर जो आदमी, जिस आदमी के पास ज़मीन नहीं, ज़मीन है लेकिन वो क्या कहते हैं बटाई पे खेत चला रहा है, वो कैसे फसल को कहाँ से बेचेगा?
असल में उस
अब आप तो देख रहे हैं सड़कों पे इस वक्त उतरा हुआ है किसान।
नहीं, अब उसमें देखिए पानी की तो जैसे मान लीजिए जुलाई में पानी बरस जाता है, मानसून आया पानी बरस गया, लेकिन अब उसको जोतना भी तो है, उसको डीजल चाहिए ट्रैक्टर के लिए, ट्रैक्टर किराए लेना, तो ये सब चीज़ें होती हैं।
हम्म।
अनुराग जी, सबसे बड़ा दुर्भाग्य यही है हम लोग का कि एक्चुअल जिसको जो मिलना चाहिए उसको वो नहीं मिलता है।
हम्म
वो किसान जो हमको खाना देता है वो खुद भूखा रहता है, उसके लिए कौन जिम्मेदार है?
खुद भूखा रहता है।
सरकार। अच्छा, जहाँ तक आ, जो आप अभी आपने थोड़ी देर पहले जिक्र किया था कि वो टायर ट्यूब जलाए जाते हैं, उस पर पाँच सौ रुपये जुर्माना होना चाहिए।
हम्म
अब वो क्या होता है, पाँच सौ रुपये जुर्माना है, लेकिन वहाँ भ्रष्टाचार संग में जुड़ जाता है।
हम्म
दो सौ रुपये देने करे भैया दो सौ रुपये रखिए, माफ़ कर दीजिए, अगली बार नहीं करेंगे, संग में जुड़ जाता है।
हम्म
तो सीधी सी बात है कि अपने सबसे पहले स्वयं को सुधारेंगे हम, तभी हम आगे कुछ कर पाएंगे। और वो मेरे ख्याल से अपना स्वयं से साक्षात्कार होना बहुत ज़रूरी है कि भाई आप जो भी कर रहे हो, लॉकडाउन ने वो सिखा दिया हम लोग को कि हम बिना,
देखिए, इसमें हमें अपनी ज़िम्मेदारी समझनी पड़ेगी।
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं,
ये नहीं कि हम उस पर शासन के ऊपर छोड़ दें, प्रशासन के ऊपर छोड़ दें, सरकारों के ऊपर छोड़ दें, या आम विश्वविद्यालय के ऊपर छोड़ दें।
बिल्कुल।
हर आदमी को इसमें आगे बढ़ना होगा, चाहे पर्यावरण हो और चाहे प्रदूषण हो, हर आदमी को उस पर कुछ ना कुछ करना पड़ेगा।
नहीं, लेकिन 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 कुछ लोग होते हैं ना, जैसे भय भी ना हो, हो तो ना प्रीत वाली बात आ गई।
नहीं, उसके लिए सरकार ने पेनल्टी लगाई, लोगों ने माना भी, लोग पकड़े गए, लोगों ने पेनल्टी दी, सब हुआ।
हम्म।
ये तो चीज़ें होती हैं। जैसे मान लो लोग बेल्ट नहीं लगाते हैं, वो तो उनके जीवन की बात है, तब भी लोग नहीं लगाते हैं, तो क्या करेंगे?
लेकिन नहीं, लेकिन हाँ, लेकिन पांडे जी, लेकिन एक चीज़ मैं आपसे पूछूंगा, जिस तरीके से क्लाइमेट बहुत सारा चेंज होता चला जा रहा है, उसके बाद जिस तरीके से अब जैसे मौसम के हिसाब से अगर मौसम नहीं बदला, सर्दी ऐसे पड़नी चाहिए सर्दी नहीं पड़ी, गर्मी पड़नी चाहिए गर्मी नहीं पड़ी, इससे जो फसलें हैं, जो अन्न है, उसको नुकसान पहुंचा है, कहीं ना कहीं मानव जाति को पहुंचा है, कितना बड़ा चेंजेस आप अभी तक देख पाए हैं?
जी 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 हाँ हाँ जी जी बिल्कुल बिल्कुल। इसमें तो मैं बता रहा हूँ आपको कि 1979 से एक यू, एक यू, हमारी जो मेट्रोलॉजिकल सोसाइटी है पूरे वर्ल्ड की, उसने यह कहा है कि जो 20 वर्ष आ रहा है, ये लगता है कि सबसे ज़्यादा गर्म वैश्विक वर्ष होने जा रहा है, जबकि एक लानीना होता है, लानीना भी इस बार इफेक्टेड है, उसका भी असर है, उसके बाद भी इतनी गर्मी पड़ रही है।
हम्म हम्म
और इंडिया की बात नहीं है कि हर एक के सिस्टम अलग अलग हैं, ये पूरे ग्लोबली है कि पूरी पृथ्वी गर्म हो रही है और उसका कारण पर्यावरण है, हम ही सारे इंसानी कारक हैं।
हम्म
कल का एक लेख था, उसमें लिखा सबसे बड़ा कारक इंसानी कारक है। हम लोग अब कुछ समझ नहीं रहे हैं, कोई चीज़ समझते नहीं है, भाई इस तरह करिए, लोग खूब मना करिए, आप कॉटन का बैग लेके जाइए, आप देखिए सत्तर परसेंट लोग पॉलीथीन में पढ़े लिखे लोग लेके
हम्म
पॉलीथीन लेके
आते हैं। अब बताइए उसके लिए क्या करेगी सरकार, क्या करेगी?
हम्म।
लोग कारों से उतरते हैं पढ़े लिखे लोग और कहते हैं पॉलीथीन में दे दीजिए।
और सबसे बड़ी बात नहीं, और सबसे बड़ी बात अगर देखी जाए, नहीं नहीं, लेकिन अगर असर अगर देखा जाए एस एन पांडे जी की पॉलीथीन को प्रमोट भी जो बड़े बड़े ये शॉपिंग मॉल्स हैं ये करते हैं, क्योंकि हमारी एक आदत है, हम अपना बैग लेके जाते हैं तो बैग सबमिट कर लेंगे, और जब वहाँ से हम सामान ले लेते हैं तो उसके बाद जब बाहर निकलेंगे तो वो खुद पूछते हैं कि भाई आप सब पॉलीथीन बैग चाहिए क्या आपको सामान के लिए?
बताइए। जी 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 हम्म ये तो आप मना कर दिए, नहीं चाहिए, मैं लेके आया हूँ अपना।
हाँ, तो सवाल ये उठता है ना कि आदमी सोचता है कि चलो यार एक पॉलीथीन है वो भी काम आएगी कहीं कचरा लपेट के फेंकने में।
नहीं
तो
नहीं वही बात है,
अनुराग जी, उसमें भी हमारी मानसिकता आड़े आ जाती है।
जी।
बस
हम हज़ारों रुपए की शॉपिंग करके आते हैं, लेकिन दस रुपए का एक बैग खरीदने में हमें लगता है कि अरे ये दस रुपए देने पड़ेंगे।
हम्म।
तो और ऐसा नहीं है, अब बड़े बड़े मॉल्स ने भी चेंज कर दिया है, जो पॉलीथीन बंदी हुई थी तो अब पेपर बैग्स देने लगे हैं, वो लोग कपड़े के बैग देने लगे हैं। लेकिन बस वही यहाँ पर भी मैंने बोला ना मानसिकता आड़े।
नहीं, लेकिन लेकिन आप एक बात मैं आपसे कहूँ, अगर पर्यावरण की बात है, पेपर बैग पेपर, एक पेपर के लिए कितने कितने बड़े पेड़ का बलिदान होता है।
जी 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 बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
पेपर बैग अगर बन रहा है तो कितने पेड़ों का नुकसान होगा।
हम्म।
टिश्यू पेपर अगर बन रहा है तो वो भी कागज़ है, वो भी पेड़ों से बनता है।
हम्म।
आप सोचिए कहीं ना कहीं कारण हम ही है। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि जैसे पुराने ज़माने में होता था कि खजूर का पेड़ है या कोई भी
देख के
हाँ।
पेड़ है, जूट का है, जो भी है, उससे कहीं ना कहीं हमारे जो गांव के लोग थे वो डलिया बनाते थे, कहीं बैग बनाते थे, कहीं सारी चीज़ें बनाते थे।
सारी चीज़ यूज़ करते थे हम, जो भी हमारे यहाँ होता सबको यूज़ करते।
अगर उन्हीं चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर दिया जाए तो जो चीज़ें समाप्त की समाप्त हो चुकी हैं उनको इस्तेमाल में आ सकती हैं। और जो पेपर की अगर हम बात करते हैं, पेपरलेस होने की बात करते हैं, कहीं ना कहीं पेपर को ही प्रमोट करते हैं, तो उससे पेड़ों के जो नुकसान पहुंच रहा है वो भी नहीं पहुंचेगा।
बिल्कुल।
तो ये रिसाइकलिंग तो सरकार, ये रिसाइकलिंग कौन करेगा? रिसाइकलिंग की करवाना की जिम्मेदारी तो सरकार की है। आम आदमी आम आदमी के पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है तो इसको जिम्मेदारी इस, इसको इम्प्लीमेंट कर।
नहीं देखिए, हर घर में एक बैग होता है, हम एक बैग तो लेके जा ही सकते हैं।
हम्म।
बात यह है कि हम लेके जाते नहीं हैं।
कपड़े के होते हैं और सबके पास होते हैं। हाँ।
अब हम ऑफिस से आ रहे हैं, सोचा बैग तो घर में है, तो भाई अगर आपको शाम को सब्जी खरीदनी है तो आप बैग लेके चलिए, अपने पास रख लीजिए।
बिल्कुल।
देखिए, कुल मिला के जो निष्कर्ष निकलता है वो यही निकलता है इस चर्चा का कि कहीं ना कहीं कि हम और आप, हम सभी जिम्मेदार हैं।
कि इसके लिए हम सभी जिम्मेदार।
और कहीं ना कहीं ये जो सजावटीपन हमने बना रखा है ना, जैसे हमने गंगा बैराज पे देखा है कि एक सजावटी, एक पैच वर्क के तौर पे एक सजावट दिखा दी कि हाँ Kanpur में स्वागत है, बहुत बढ़िया हेडलाइन लगा दी, लोगों को लग रहा है स्वच्छ Kanpur, बहुत बढ़िया Kanpur हो गया। लेकिन सच्चाई ये है कि जीने लायक दूभर जो यहाँ पे सांस हो गई है अब, वो कहीं ना कहीं उसका हम और आप ही कारण हैं।
जी।
और अब आगे आने वाले समय में जिस तरीके से क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसका कारण भी हम और आप ही हैं, और हम और आपको संभलना होगा। अगर नहीं संभले तो कहीं ना कहीं नुकसान हमारी आपकी पीढ़ी को ही मिलेगा।
हाँ, आने वाली पीढ़ी को भुगतना पड़ेगा पूरा।
आने वाली जनरेशन।
बिल्कुल बिल्कुल सही बता रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पर जुड़ने के लिए, चर्चा में आने के लिए, और फिर किसी दिन मुलाकात होगी आप सभी से। फिलहाल दर्शकों आपको बता दूं कि जो आज चर्चा का विषय रहा वो ये रहा कि जहरीली जो हवा है वो क्यों होती जा रही है। कारण निकलकर सिर्फ चर्चा में यही आया कि हमारे और आपकी वजह से। अगर हम और आप संभल जाएं, हम और आप गाड़ी का इस्तेमाल कम करें, अगर गाड़ी के इस्तेमाल की जगह साइकिल का इस्तेमाल करने लगें कुछ समय के लिए, तो कम से कम देखा जाए तो हमारी सेहत भी फिट होगी और कहीं ना कहीं पर्यावरण को नुकसान भी नहीं होगा। जो समरसेबल पंप लगाकर हम पानी निकाल लेते हैं, ज़मीन का स्रोत खाली कर देते हैं, उसको बंद कर दें तो कहीं ना कहीं पानी हमारे जो मृदा अपरदन की हम कोशिश देखते हैं जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज होता है वो होना बंद हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात, एक दूसरे को पौधे भेंट करें तो कम से कम हमारे क्लाइमेट को, हमारे पर्यावरण को प्रमोशन मिलेगा। फिलहाल आज के इस चर्चा में इतना ही। रणक्षेत्र के अगले किसी मुद्दे में जल्द होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए देखते रहिए रणक्षेत्र। हम मांगेंगे हर सवाल का जवाब, हम उठाएंगे आपसे जुड़ी हर बात, हम बुझाएंगे सवालों की आग, रहेगी हर मुद्दे पर पैनी नजर, बड़ी खबरों पर बड़ी बहस। अब सजेगा विचार, बहस, पक्ष विपक्ष का रणक्षेत्र।